Hello and welcome back to our channel Courseology Hub. तो Courseology Hub के आपके अपने इस चैनल में आप सभी का ज़ोरदार स्वागत है। मैं सिन्धु झा एक नई वीडियो के साथ आपके पास आ गया हूँ और ये नई वीडियो जो हमारी बेस है ये है JSSC के द्वारा टीचिंग की वैकेंसी आई है। और आपको पता है कि Courseology Hub आपको हर टीचिंग की वैकेंसी और टीचिंग से रिलेटेड, उसके अलावा अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण जानकारी होती है वो देता रहता है। तो उसी क्रम में चलिए आज हम एक नई वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा जो टीचिंग की वैकेंसी आई है इसको समझते हैं और जानते हैं दोस्तों। तो यहाँ देख सकते हैं आपकी स्नातकोत्तर प्रशिक्षक शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2023 नियम भर्ती आई है। आपको जैसा कि पता है कि इससे पहले भी एक भर्ती जो है JSSC ने 2022 में निकाली थी, जिस वैकेंसी को लेकर के उस वैकेंसी का पूरा प्रोसीजर भी हो चुका है, उसका एग्ज़ाम भी कंडक्ट हो चुका है, उसका रिज़ल्ट जो है वो अवेटेड है, लेकिन उसका रिज़ल्ट भी बहुत जल्दी आ जाएगा और बच्चों को वैकेंसी देखने को मिलेंगी। और 2023 की शुरुआत ही हुई है कि झारखंड एसएससी ने दोबारा वैकेंसी रिलीज़ कर दी है। इससे ये भी शो होता है कि झारखंड सरकार जो है वो एजुकेशन को लेकर के कितनी सीरियस है और टीचर की वैकेंसी जो है लगातार फिल फुलफ़िल हो रही है, जिससे कि वहाँ का एजुकेशन लेवल जो है, स्पेशली गवर्नमेंट एजुकेशन लेवल जो है वो ऊपर जाएगा। ये एक बहुत अच्छी बात है, हम इसकी सराहना करते हैं। आगे हम लोग देख सकते हैं कि जो ये वैकेंसी है इसके लिए जो है इन्होंने पूरी नोटिफिकेशन डाल दी है। रेगुलर भर्ती है, याद रखिएगा, परमानेंट वैकेंसी है ये और छियालीस सौ ग्रेड पे की वैकेंसी है और अच्छी खासी सैलरी है इसके अंदर, ठीक है। जो भी स्टेट गवर्नमेंट का छियालीस सौ ग्रेड पे के हिसाब से सैलरी बनती है वो सैलरी है इसके अंदर। फॉर्म डालने के लिए दोस्तों बहुत ही कम शुल्क रखा गया है, हंड्रेड रुपीज़ है उन बच्चों के लिए जो कि जनरल कैटेगरी या फिर अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, और फिफ्टी रुपीज़ उन बच्चों के लिए है जो कि फिज़िकली हैंडीकैप है या किसी कैटेगरी के अंदर आते हैं। ओके, लेकिन फिज़िकली हैंडीकैप पर्सनस के लिए फोर्टी परसेंट डिसेबिलिटी का वेरीफाइड सर्टिफिकेट होना बहुत ज़रूरी है, उसके बिना वो कंसीडर नहीं किए जाएंगे, वो माने नहीं जाएंगे। ओके, आगे अगर हम लोग बात करें तो इस वैकेंसी को जो है दो कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया गया है। मैं आपको पहले आगे डिटेल से पहले बता दूं। एक कैटेगरी जो है वो ओपन कैटेगरी है, जिसके अंदर कोई भी बच्चा जो है फॉर्म डाल सकता है, जिसके अंदर कुल रिक्ति जो है 265 शो की गई है। और दूसरी यहाँ पर देख सकते हैं रेगुलर वैकेंसी, और इसके अलावा एक दूसरी वैकेंसी है वो झारखंड कर्मचारी आयोग यानी कि जो झारखंड के जो टीचर हैं जो वहाँ पर वर्किंग है और जिनको कम से कम थ्री ईयर का एक्सपीरियंस हो चुका है, उन लोगों के लिए है। लेकिन इसके अंदर एक ट्विस्ट है। इसके अंदर ये ट्विस्ट है कि अगर परमानेंट वैकेंसी जो है वो तो ओपन के ओपन है, उनका तो फुलफिल होना हंड्रेड परसेंट है, लेकिन अगर उनको कोई जो रिजर्व वैकेंसी है जो कि उन टीचरों के लिए है जो कि झारखंड में टीचर का काम कर रहे हैं और तीन साल का उनको एक्सपीरियंस हो चुका है, अगर उनमें कोई एलिजिबल कैंडिडेट उनको नहीं मिलता है तो वो वैकेंसी जो है वो ओपन वैकेंसी में कन्वर्ट कर दी जाएगी और इन कैंडिडेटों के द्वारा जो कैंडिडेट इस वैकेंसी के अंदर वेटिंग लिस्ट में होंगे उनको ये ट्रांसफ़र कर दी जाएगी, लेकिन पहली प्रायोरिटी उन टीचरों को दी जाएगी। मैं कहता हूँ कि हर सरकार को यह इनिशिएटिव लेना चाहिए ताकि जो उनके स्टेट में जो कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज़ जो काम कर रहे हैं या टेम्परेरी बेसिस पे जो गवर्नमेंट को अपनी सर्विस दे रहे हैं, उनके भविष्य को भी सरकार को ध्यान में रखना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं। तो इस वैकेंसी के अंदर आप देख सकते हैं कि जो पहली पोस्ट है वो है पीजीटी जीव विज्ञान का, यानी कि बायोलॉजी का। और इसके अंदर आप देख सकते हैं कि जो अनरिजर्व कैटेगरी के अंदर जो है वो 94 सीट्स शो हो रही हैं। उसके अलावा इसके अंदर फिज़िकली हैंडीकैप के लिए भी जो इन्होंने सीटें जो हैं वो रिज़र्व कर रखी हैं, three two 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 four. खेलकूद कोटा के लिए भी इन्होंने सीटें जो हैं वो रिज़र्व कर रखी हैं। जो खिलाड़ी होते हैं हमारे, उनको भी बराबर सहभागिता मिलनी चाहिए। और टोटल जो सीट्स हैं वो 218 है। इसी हिसाब से आप सीटों की संख्या देखते जाइए, मैं आपको पोस्ट बताता जाता हूँ। उसके बाद देख सकते हैं आप केमिस्ट्री की सीट है, रसायन शास्त्र, फिर भूगोल की सीट है यानी कि ज्योग्राफी, उसके अलावा हिंदी की सीट है, उसके अलावा दोस्तों अर्थशास्त्र की सीट है, इतिहास की सीट है, उसके अलावा संस्कृत की सीट है। उसके अलावा अगर हम देखें तो रसायन शास्त्र की सीट है यानी कि केमिस्ट्री की सीट है, भौतिक शास्त्र की, उसके बाद मैथ्स की सीट है, मैथ्स के बाद में कॉमर्स की सीट है और इंग्लिश की सीट है। अगर आगे बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं जो सीमित भर्ती है कार्यरत टीजीटी शिक्षकों के लिए, जो कि टीजीटी के पोस्ट पे काम कर रहे हैं अभी वर्तमान में, उनके लिए भी यही जीव विज्ञान, रसायन शास्त्र सारी जो पोस्ट हैं सेम पोस्टेज हैं। इसके अंदर थोड़ी वैकेंसीज कम होंगी, लेकिन अगर इन वैकेंसीज को फुलफिल नहीं कर पाते हैं टीचर तो ये वैकेंसी भी रेगुलर वैकेंसी में कन्वर्ट हो जाएंगी। उसमें भी देख सकते हैं आप कि डिसेबल्ड पर्सनस को रिलैक्सेशंस और स्पोर्ट्स पर्सनस को रिलैक्सेशंस दिया गया है।
अगर आगे बात की जाए इसी तरीके से तो इसको कोटिवार जो है दिया गया है और झारखंड के अंदर जो है वो बच्चा जो है वो मतलब पढ़ा होगा और झारखंड के टीचर होंगे, उनके बारे में सारी एजुकेशनल डिटेल वगैरह दी गई है। ओपन वैकेंसी है, सब कोई भर सकते हैं इसको, ठीक है। इस चीज़ में बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए कि सिर्फ ये स्पेशली झारखंड के लिए है, ऐसा कुछ नहीं है। उसके बाद इनके लिए क्वालिफ़िकेशन यहाँ पे डाली गई है। क्वालिफ़िकेशन आप देख सकते हैं, मैंने इसीलिए स्क्रीन को थोड़ा रोक दिया है। आप आगे का क्वालिफ़िकेशन देख सकते हैं। चाहे तो अगर आपको डाउट हो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद इसको देख लीजिए। आगे देखिए इन पोस्ट्स के लिए क्वालिफ़िकेशन, और आप देख सकते हैं जो पे मैट्रिक्स है लेवल एट का है, सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये तक का जो है इनका पे मैट्रिक्स है। बहुत अच्छा पे दे रहे हैं ये लोग। सभी स्टेट गवर्नमेंट को सीखना चाहिए झारखंड की सरकार से। उसके बाद आगे देख सकते हैं शैक्षणिक योग्यता के बारे में लिखा है, खेल कूद के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है। मेडल के बारे में लिखा हुआ है कि मेडल कहाँ से होना चाहिए, ठीक है। विश्व रिकॉर्ड के बारे में लिखा हुआ है, सारा कुछ डिटेल लिखा हुआ है। अगर आगे जाएं तो यहाँ पर आयु सीमा के बारे में लिखा है कि आपकी जो न्यूनतम आयु उम्र सीमा है वो एक एक दो हज़ार तेईस से अधिकतम उम्र सीमा की गणना एक आठ दो हज़ार उन्नीस से आपका कंसिडर किया जाएगा। और आपका जो न्यूनतम यानी कि मिनिमम एज क्राइटेरिया 21 ईयर से छोटे नहीं होने चाहिए और 40 ईयर से बड़े नहीं होने चाहिए। अगर आगे जाएं और देखें तो आपको देखने को मिलेगा कि जो निःशक्त जनों के लिए लिखा हुआ है कि स्क्राइब की सुविधा उनको जो है किस तरह से मिलेगी, ठीक है। उसके बाद में आगे जाएं तो मेन पॉइंट के ऊपर चलते हैं हम लोग। अगर डोमिसाइल है किसी के पास तो उसको डोमिसाइल का प्रमाण पत्र देना पड़ेगा। उसके बाद जाति प्रमाण पत्र के लिए सारा मेंशन किया गया है इसके अंदर। उसके बाद अगर आगे चलते रहें हम लोग तो दोस्तों मेन पॉइंट पर चलते हैं। ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए कि आप किस तरीके से ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे, बहुत इजी है, आप बहुत आराम से भर सकते हैं। अगर आपको समझ में ना आए तो साइबर कैफ़े का यूज़ करके आप वहाँ से फॉर्म भरवा लें। वैसे आप खुद भी भर पाएंगे क्योंकि आजकल के बच्चे जो है बहुत स्मार्ट हो गए हैं और उनको सब आता है। तो चलिए आगे चलते हैं। ऑनलाइन आवेदन में संशोधन करने के लिए आप दस पाँच दो हज़ार तेईस से बारह पाँच दो हज़ार तेईस तक आप संशोधन कर सकते हैं। अगर गलती से आपने कोई मिस्टेक कर दिया और उसमें कुछ गलती हो गई तो आप इस डेट के दौरान उसको रेक्टिफाई कर सकते हैं। दोस्तों आवेदन भरने की तिथियों की बात करें तो आप जो है रजिस्ट्रेशन पाँच चार यानी कि फाइव अप्रैल से आप स्टार्ट कर सकते हैं और चार पाँच यानी कि आप जो है चार मई तक जो है फॉर्म को भर सकते हैं। और फ़ोटो प्रिंट आउट वगैरह लेके रख लीजिएगा, उसकी भी डेट यहाँ पर डली हुई है। तो मेनली आप जो है चार मई तक इस फॉर्म को डाल सकते हैं, काफ़ी टाइम है आपके पास, ठीक है। परीक्षा शुल्क के वगैरह के बारे में मैंने आपको सब बता ही दिया है इसके अंदर। और परीक्षा का जो स्वरूप होगा वो कंप्यूटर बेस होगा, सीबीटी बेस होगा, ठीक है, कंप्यूटर पे आपको टेस्ट देना पड़ेगा। उसके बाद आपको देखो पेपर के बारे में बात करें तो पेपर जो होगा वो आपका मुख्य परीक्षा जो होगी उसके अंदर आपको सामान्य हिंदी और भाषा की परीक्षा होगी जो आपकी हंड्रेड मार्क्स का होगा, और जिस विषय का परीक्षा देने जा रहे हैं उसका आपको थ्री हंड्रेड मार्क्स का पेपर देना होगा दोस्तों। अगर आगे बात करें तो सामान्य ज्ञान के अंदर जो है ये सारा लिखा हुआ है कि दिन प्रतिदिन की घटनाएँ और सारी चीज़ें जो हैं ये आप नोटिफिकेशन जो है ये आप देख लीजिएगा, ठीक है। वहाँ पर आपको सारी चीज़ें दिख जाएंगी क्या-क्या चीज़ें हैं, और चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सामान्य ज्ञान का क्या-क्या टॉपिक्स आपको कवर करने हैं अपने सिलेबस में। उसके बाद सामान्य विज्ञान, सामान्य गणित, मानसिक क्षमता, उसके बाद कंप्यूटर का मूलभूत ज्ञान, हिंदी भाषा का ज्ञान, ये आपको पूछा जाएगा। उसके बाद अगर जाएं तो जिस विषय का पेपर होना है उस विषय के लिए आपको दो प्रश्न पत्र होंगे, ठीक है। और एक तो क्वालिफाई होगा पहला प्रश्न पत्र जिसमें कि हिंदी और दूसरी जो कॉमन चीज़ें हैं वो लाना है, उसके लिए आपको थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स लाना है। और जो पेपर टू होगा यानी कि आपका मेन सब्जेक्ट का होगा उसका आपको फिफ्टी परसेंट आपको लाना होगा, और रिजर्व कैटेगरी के लोगों को फोर्टी फाइव परसेंट लाना होगा। और मेरिट आपका जो होगा वो सेकेंड पेपर का बनेगा, ना कि फर्स्ट पेपर का। फर्स्ट पेपर आपको जस्ट क्वालिफाई करना होगा दोस्तों। अगर आगे बात की जाए तो इक्वल मार्क्स अगर किसी के होते हैं तो उम्मीदवार की जन्मतिथि के आधार पर उसका फैसला किया जाएगा कि उसका जन्मतिथि जिसका ज़्यादा होगा उसको लिया जाएगा। तो कई बार ओवर एज होने का भी फ़ायदा होता है। चलिए आगे चलते हैं, लेकिन ये बहुत मुश्किल है कि किसी को मिले। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जो अनरिजर्व कैटेगरी है उनको पचास परसेंट और रिजर्व कैटेगरी को फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स लाना अनिवार्य होगा। बस यही सारी बातें थी। अगर इसके अलावा भी आपको कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप नीचे हमें कमेंट बॉक्स में डाल करके पूछ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर फॉर्मेट दिए हुए हैं सभी चीज़ों के जो कि आपको वेरीफाई करा के लाने हैं। देख सकते हैं जाति प्रमाण पत्र वगैरह और उसके अलावा ये सारे फॉर्म दिए हुए हैं। तो जो भी आपको बोला गया कैटेगरी में, जैसे डोमिसाइल के हैं या रिजर्व कैटेगरी से हैं या डिसेबल्ड पर्सन है, तो उनके लिए यहाँ पर फॉर्मेट दिया हुआ है, तो आप इसको करा के सबमिट करा सकते हैं अगर आपकी जॉब लगती है तो, ठीक। तो I hope so कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा और अच्छा लगा होगा। अगर फिर भी आपको नोटिफिकेशन से रिलेटेड कोई भी इशू हो, कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं। नीचे आप देख सकते हैं वेरीफाइड है, परीक्षा नियंत्रक के है और मैंने ये झारखंड jssc की वेबसाइट से डाउनलोड करके आपके पास लाया हूँ। तो Courseology Hub के साथ जुड़े रहिए और आपको सारे अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। जिन साथियों ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी हर लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और मुस्कुराते रहिए।